वेलकम एवरीवन, आज हम बात करेंगे पर्टिकुलर इंटीग्रल निकालने के लिए केस फाइव की। केस फाइव क्या है? When q is any other function of x resolve F D into linear factor. मतलब अगर कोई भी फंक्शन आ गया तो एफ डी को हम लोग क्या कर सकते हैं, फिर से रिजॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि आपको ये दोनों फार्मूले आपको मैंने पहले बताए थे, ये दोनों याद रखिएगा। जैसे कि one upon D minus A into Q, इसका अगर क्यू पे डी माइनस ए के फॉर्म में कोई ऑपरेंड किया जाता है तो क्या आएगा, ई की power a x integral of a की power minus a x into Q d x. Okay, यहाँ पे प्लस होता है और यहाँ पे माइनस होता है। और जब यहाँ पे देखिए, जब यहाँ पे माइनस है, डी माइनस ए है, तो यहाँ पे भी माइनस है ए की पावर जिसका integral करना है। ओके, और जहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे भी हमने प्लस लिया है और इसके अपोजिट यहाँ पे रहेगा फैक्टर उसका। ये बातें याद रखिएगा, बहुत ज़रूरी हैं। मैंने बस आपको इंपॉर्टेंट बातें ही बहुत ज़्यादा बता दी हैं। अब बस इसको याद रखेंगे तो ऑब्जेक्टिव आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। अब जैसे कि find P I of D square y plus three D y plus two y is equal to e की पावर ई की पावर एक्स। ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा, पी आई की वैल्यू कैसे निकलती है, वन अपॉन एफ डी निकलता है इंटू ए की पावर ए, ये क्यू, ये लिख देंगे हम लोग। ओके, अब हम इसको फैक्टर में कैसे कर देंगे, ये इसको फैक्टर फैक्टराइज कर सकते हैं ना, ये हो जाएगा D plus one and D plus two. अब इसको हम लोग पार्शियल में कैसे कर सकते हैं, हो जाएगा one minus D plus one, one upon D plus one minus one upon D plus two, और ये एज इट इज़ लिखा रहेगा, ये हमारा एज इट इज़ लिखा रहेगा। फिर हमको क्या करना है, one upon D plus one A की पावर ए की power x minus one upon D plus two, इसको बस ब्रैकेट ओपन करना है हमें। तो मान लेते हैं हम इसकी वैल्यू क्या है, इसको मान लेते हैं पी वन और इसको मान लेते हैं पी टू। फिर हमें पी वन पी टू निकाल कर दोनों को अलग अलग निकाल के माइनस कर देंगे तो वो हमारा आंसर हो जाएगा। तो हमारा पी वन क्या आया, one upon D plus one into A की पावर ए की पावर एक्स। यहाँ पे क्या करेंगे हम लोग बताइए, देखिए यहाँ पे ये प्लस वाला था ना, तो हमने इस पे क्या किया था, ए की पावर माइनस ए एक्स, मतलब कि यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या आ रही है, माइनस वन आ रही है, एक्स की वो सॉरी ए की वैल्यू यहाँ पे इससे कंपेयर करने में क्या आ रही है, वन आ रही है, तो हम लोग क्या हो जाएगा, ए की पावर ए की power minus x into A की power x into Q d x ना, यही तो है कि। तो हमारा क्यू की वैल्यू क्या है, ए की पावर ए की पावर एक्स, तो हमारा क्या जाएगा, ए की power minus x integral of A की power plus x into A की पावर ए की पावर एक्स डी एक्स। ओके, अब ना हम क्या करेंगे, अगर हम ए की पावर एक्स को जेड मान लें तो हमारा ए की power x d x d z हो जाएगा, मतलब कि ये, ये डी जेड हो जाएगा। ओके, देन हमारा ये क्या आ जाएगा, ए की power minus x integral of A z d z, ये क्या आ जाएगा, ए की power minus x into A की पावर ए की पावर एक्स आ जाएगा। तो हमारा पी वन की वैल्यू ये आ गई।
ऐसे ही हम पी टू की वैल्यू निकालेंगे। यहाँ पे बस ए की वैल्यू टू है तो यहाँ पे ये माइनस टू आ गया और यहाँ पे प्लस टू आ गया। जो मतलब कि आप देखेंगे साइन, अगर ये प्लस है तो ये integral के अंदर वाला भी प्लस साइन में होगा और उसके अपोजिट माइनस साइन बाहर होगा। ओके, और यहाँ पे क्यू की वैल्यू ये हो जाएगी, डी एक्स हो जाएगा। ए की power minus two x into z, यहाँ पे भी हम एक्स ए की पावर एक्स को जेड मान लेंगे तो ये हमारा जेड फिर से रहेगा ए की पावर जेड। फिर हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे, फर्स्ट फंक्शन और सेकंड का डिफ्रेंशिएशन करते हैं ना, इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफ्रेंशिएशन सेकंड का इंटीग्रेशन करेंगे, फिर आएगा, फिर आपको फिर से उसका डिफरेंस इंटीग्रेशन करेंगे तो देना, उसके बाद हम लोग यहाँ पे जेड की वैल्यू रख देंगे। बस बहुत ही आसान होते हैं ये क्वेश्चन, बस आपको थोड़ा समझने की ज़रूरत है और बेसिकली आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। बस पांच केसेस हैं और हमें लगता है कि बहुत सारे केसेस हैं तो हम उसे इग्नोर करते चलाते हैं और पढ़ते नहीं हैं। पांच केसेस इसमें हैं पी आई निकालने के लिए और छः केसेस उसमें हैं जिसको मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। बहुत ही आसान तरीके से याद हो जाएंगी आपको। ओके, इसको एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा और प्लीज़ प्लीज़ वीडियो शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, जिससे कि सबको इस चीज़ें बहुत अच्छे समझ में आ जाए। मुझे बहुत प्रॉब्लम हुई थी लेकिन फिर मैंने समझ लिया चीज़ें, तो मैंने सोचा कि सबको समझा दूँ ये चीज़ें कैसे होती हैं। ओके, देन प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा इसे और लाइक भी कर दीजिएगा। Thank you guys for this way, for this lecture.